हो जब ऐसे चिकने चेहरे, हो जब ऐसे चिकने चेहरे, तो कैसे ना नजर फिसले, तो कैसे ना नजर फिसले जिंद मेरी ये, मधुबन में राधिका नाचे रे, गिरधर की मुरलिया बाजे रे। देखिए दोस्तों, आज मैं बात करूंगा इंडियन बॉलीवुड इंडस्ट्री के सबसे बड़े, मेरी नजर में, सुपरस्टार की, आइकॉनिक सुपरस्टार की। आपने सही पकड़ा, उनका नाम है दिलीप कुमार। ओके, देखिए दिलीप कुमार साहब को ट्रेजेडी किंग कहा जाता है, उनको अभिनय सम्राट, एम्पेरर ऑफ एक्टिंग कहा जाता है, उनको फर्स्ट खान ऑफ बॉलीवुड भी कहा जाता है। देखिए दोस्तों, आज मैं आपके सामने बताऊंगा, कुछ ऐसे राज खोलूंगा दिलीप कुमार साहब के करियर से रिलेटेड, जिससे हम सभी लोग बहुत कुछ सीखेंगे। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। देखिए दिलीप कुमार साहब से हम सीख क्या सकते हैं, 3 पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा जो हम दिलीप कुमार साहब से सीख सकते हैं। स्टार्ट करें। First point, always be new, better and different. क्या कहा मैंने? Always be new, better and different. देखिए न्यू, बेटर एंड डिफरेंट का मतलब क्या है ना कि दिलीप कुमार साहब ट्रेजेडी किंग कहे जाते थे और दिलीप कुमार साहब ट्रेजिक एक्टिंग में सुपरस्टार थे। अगर आपको याद हो तो उनकी फिल्म अंदाज, उनकी फिल्म देवदास, उनकी फिल्म मुगले आजम, ये सब जो सिनेमा रही, इन तीनों सिनेमा में इन्होंने ट्रेजिक रोल किया। I mean इनकी जो लवर है ना, जिनसे ये प्यार करते थे, इनकी प्रेमिका जो सिनेमा में थी, वो मर जाती, उनकी डेथ हो जाती या बिछड़ जाते हैं, किसी कारण से उनसे मिल नहीं पाते हैं। उसके बाद अचानक से 1967 में इन्होंने डिसीजन लिया कि अब मैं कॉमेडी करूंगा और 1967 में इनकी cinema I Ram and Shyam. Directors, producers कह रहे थे इन्हें कि सर आप क्या कर रहे हैं, लोग आपको ट्रेजेडी किंग के रूप में एडमायर करते हैं, लोग पसंद करते हैं आपको ट्रेजेडी के रूप में, आपको ट्रेजेडी के रूप में ही आना चाहिए। तो पता है इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा कि देख भाई, ऐसा है कि मैं किसी एक जोनर ऑफ एक्टिंग में अपने आप को स्टक नहीं करना चाहता, मैं चैलेंज लूंगा और उससे एक लेवल उठकर एक अलग जोनरा में मैं अपने आप को क्या करना चाहता हूं, स्टैब्लिश करना चाहता हूं। और उसके बाद ट्रेजेडी किंग से ये बन गए कॉमेडी किंग। तो ये था पहला point. Second point, higher order of professionalism. देखिए जबरदस्त ट्रू प्रोफेशनल ये थे। कैसे थे बताऊं? मुगले आजम हम सभी ने देखी थी। मुगले आजम में आइकॉनिक रोमांटिक सीन्स चल रहे थे, राइट। और आपको जान के हैरानी होगी कि मुगले आजम के पहले में जो हीरोइन थी मधुबाला जी थी, तो मुगले आजम के पहले तराना एक मूवी आई थी मधुबाला जी की और दिलीप कुमार साहब की। तो इन दोनों के बीच प्रेम प्रसंग हुआ था, दोनों के बीच प्यार हो गया था, बट किसी कारण से दोनों का मैरिज नहीं हो पा रहा था। किसी कारण से, it is confirmed report, अगर आप पढ़ेंगे the substance and the shadow biography Dilip Kumar साहब की है, अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें आपको मिलेगा कि 1951 में जो तराना मूवी आई, तो उस तराना मूवी के दौरान दोनों में, मैंने बताया आपको कि दोनों में प्रेम हुआ, बट किसी कारण से शादी नहीं हो सकी, तो कुछ ब्रेकअप का सीन आ गया। फिर भी मुगले आजम आई 1960 में, और 1960 में मुगले आजम जब आई तो it is confirmed report that neither Dilip Kumar nor Madhubala had been on talking terms while जब दोनों मोस्ट आइकॉनिक रोमांटिक सीन्स को वहां पर परफॉर्म कर रहे थे, शूट कर रहे थे। दिलीप कुमार ने बात नहीं की। किनसे बात नहीं की? मधुबाला जी से, जबकि पहले से प्रेम प्रसंग चल रहा था। यह सिखाता है हमें higher order of professionalism, okay, कि हाँ अगर मैंने कमिट किया है कि मैं इस रिलेशनशिप से बाहर आ जाऊंगा, उसके बाद भी अगर मुझे काम करना हो किसी के साथ तो मैं काम कर सकता हूं, कोई इशू नहीं है, right. And third and last, जो मेरा फेवरेट है, passion for craft. Passion for craft. मैं कई बार कहता हूं कि passion is when you are committed to something with no guarantee of any return. तो देखिए पैशन में क्या, इनका क्राफ्ट का कैसा पैशन था, एक्टिंग का कैसा पैशन था इनका, मैं आपको बताऊं कि ट्रेजेडी किंग दिलीप कुमार साहब जब लगातार ऐसी फिल्में कर रहे थे जिनमें उनकी प्रेमिका मर जाती थी, तो उस कैरेक्टर को इतना ज्यादा इंटरनलाइज कर लेते थे दिलीप कुमार साहब, डिप्रेशन के शिकार हो गए, साइकोलॉजिकल इंबैलेंस हो गया, जबकि रियलिटी में ऐसी कोई बात नहीं थी, सिनेमा तो सिनेमा है। स्टिल क्या हुआ उनके साथ, वो डिप्रेशन के शिकार हो गए, फ्रस्ट्रेशन के शिकार हो गए, क्योंकि उस कैरेक्टर में वो जीते थे। नतीजा पता है क्या हुआ? नतीजा यह हुआ कि उनका मेंटल हेल्थ डिटेरियोरेट कर गया और उनका नर्वस ब्रेकडाउन हो गया, और लंदन जाकर साइकियाट्रिस्ट से उनको अपनी थेरेपी करानी पड़ी, अपनी काउंसलिंग, अपनी कोचिंग, अपनी मेंटोरिंग करानी पड़ी। और उस साइकियाट्रिस्ट ने दिलीप कुमार साहब को बोला कि दिलीप साहब, अभी कुछ सालों के लिए आप लाइट हार्टेड रोल्स करें। Can you believe it? वो आदमी जो किसी भी फिल्म और सिनेमा में अगर एक्टिंग कर रहा है, उसके कैरेक्टर के साथ वो जीना शुरू कर देता है, और फिल्म का इतना गहरा उस इंसान के साइकोलॉजी पर प्रभाव पड़ता है कि वह सोचता है कि कहीं मैं पागल तो नहीं हो गया, और सच में मेंटल हेल्थ उनका क्या हो जाता है, खराब हो जाता है। और बाद में लंदन में उनकी काउंसलिंग होती है। दूसरा एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं, सेकंड एग्जाम्पल, आपने कोहिनूर सिनेमा का वो गाना जो मैंने शुरू में गाया ना, मधुबन में राधिका नाचे रे, इस गाना में सितार बजा रहे हैं। तो आज के डेट में क्या होता है कि कोई भी जो <laughs> नाम तो मैं नहीं ले सकता, कोई भी एक्टर मैं देखता हूं कि वो गिटार वगैरह बजाते हैं, उनको गिटार बजाना नहीं आता है, लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने 6 महीने की सितार बजाने की training Lee, so that the scene must look realistic.
Think about it. मतलब 6 महीना वो इन्वेस्ट कर रहे हैं, अपनी टाइम, अपना रिसोर्स, अपनी एनर्जी वो इन्वेस्ट कर रहे हैं। Not only this, एक और सिनेमा की मैं बात करूं, 1966 में दिल दिया दर्द लिया एक सिनेमा था जिसमें उनको ब्रेथलेस होना था और प्राण साहब उस सिनेमा के विलेन थे, उनसे राइफल छीननी थी। इन्होंने क्या किया, पूरे के पूरे शूटिंग यूनिट का 4 चक्कर लगाया और रियल में ब्रेथलेस हुआ। हालांकि इनको ब्रेथलेस होने के लिए डायरेक्टर ने कहा नहीं था, शॉट की वो डिमांड नहीं थी, फिर भी इन्होंने बियॉन्ड the mark जाकर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एफर्ट्स देकर क्या किया, अपने क्राफ्ट को और अच्छा किया और वहां पर उस सीन को शूट किया। एक और एग्जांपल बताऊं उनके पैशन का, 1961 में एक सिनेमा आई गंगा यमुना, और गंगा यमुना सिनेमा में इन्होंने इस सिनेमा को खुद प्रोड्यूस किया था, खुद लिखा था इस सिनेमा को। तो उस सिनेमा में क्या हुआ कि ये इंदौर में, एमपी में खांडवा एक गांव है, उस गांव में ये रहना शुरू कर दिए, so that he could learn the lifestyle, the tradition, the culture, the value system, the belief system, the thought process of that entire locality. उन्होंने टाइम इन्वेस्ट किया, वहां पर जाके बहुत सारा रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम किया, महीनों वहां रहे। और यही नहीं, अवधिया लैंग्वेज, पूर्बिया लैंग्वेज भी उन्होंने सीखा। To get into the characters. Look friends, there are a lot of things to be discussed on this legendary, iconic, powerful actor Dilip Kumar, but you know time has some limitations. तो इस वीडियो को फिलहाल हम यही खत्म करते हैं। बट जाने से पहले मैं एक चीज आपको जरूर कहूंगा कि आप जिंदगी में कुछ भी कर रहे हो, राइट, आप जिंदगी में कुछ भी कर रहे हो, मैं ऐसा कहता हूं ना, मेरी जो सोच है कि काम करो ऐसा कि पहचान बन जाए, कदम चलो ऐसा कि निशान बन जाए। यहां जीने को जिंदगी तो हर कोई काट लेता है, जियो तो इस तरह जियो कि एक मिसाल बन जाए। देखो दोस्तों, मेरा यह कहना है ना कि जब अगर किसी काम को हम लोग कर रहे हैं, अगर हम लोग डांसिंग कर रहे हैं, पेंटिंग कर रहे हैं, अगर हम लोग पब्लिक स्पीकिंग कर रहे हैं, अगर हम लोग डिजिटल मार्केटिंग कर रहे हैं, अगर हम लोग एंटरप्रेन्योरशिप कर रहे हैं, तो उस काम को, उसके क्राफ्ट को ऑप्टिमम लेवल पे लेके चले जाएं। दुनिया में आप ना गुड हो, ना बेटर हो, ना बेस्ट हो, आप यूनिक हो, और यूनिक आदमी का कभी कोई कंपैरिजन नहीं होता है। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। और अगले कौन से हीरो या हीरोइन पे या कौन सा ऐसा वीडियो है, कौन सा ऐसा टॉपिक है जिस पे आप चाहते हैं कि मैं अपने व्यूज रखूं, डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और चैनल पे नए आए हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और इसी तरह अपना प्यार, अपना स्नेह और अपना आशीर्वाद मुझ पर बनाए रखें। Till then, love you all.
To change your.